ये तो होना ही था। जी हाँ, आज जो पीसीबी ने टीम अनाउंस करी है Australia tour के लिए और जिम्बाब्वे टूर के लिए, उससे मुझे कोई सरप्राइज नहीं हुआ है, क्योंकि मुझे पता था कि ये चीज़ होनी ही है। चीज़ क्या है, Babar Azam पाकिस्तान की टीम में वापस आ गए हैं। इंग्लैंड के खिलाफ लास्ट टू टेस्ट मैचेस के लिए बाबर को ड्रॉप किया गया था। तब बहुत लोगों ने बाबर का मर्सिया पढ़ दिया था, कहा कि इसका करियर अब खत्म हो गया है, ओवर हो गया है, Babar Azam is not going to come back into the team. लेकिन वो टीम में वापस आ गए हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग टीम चुनी है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने दोनों टूर के लिए, और पहली बार मुझे लगता है बहुत लंबे अरसे के बाद पीसीबी के सिलेक्टर्स ने समझदारी दिखलाई है। क्या है पूरी टीम, उसके बारे में बात करेंगे। आप चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने समझदारी भरा कदम ये उठाया है कि Australia tour और जिम्बाब्वे टूर के लिए अलग-अलग टीमें चुनी है। Australia tour के लिए भी ओडीआई की टीम थोड़ी अलग है, टी ट्वेंटी की टीम थोड़ी अलग है, और जिम्बाब्वे के लिए जो टीम चुनी गई है वहाँ तो पूरी ही टीम अलग है। सबसे बड़ी खबर इस टीम की क्या है कि मोहम्मद रिजवान कप्तान बना दिए गए हैं व्हाइट बॉल क्रिकेट में पाकिस्तान के। ग्रेट न्यूज़, क्योंकि रिजवान के अलावा और कोई बड़ा दावेदार था भी नहीं। Babar Azam पहले ही बता चुके थे कि वो कप्तानी नहीं करने वाले हैं। जिस तरह से शाहीन शाह अफरीदी को सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में ए से डिमोट करके बी में डाला गया, वहीं तय हो गया था कि शाहीन शाह अफरीदी भी कप्तान नहीं बनने वाले हैं। जिस तरह से शान मसूद के कॉन्ट्रैक्ट में लिखा गया था कि अगर वो कप्तान रहेंगे तभी उनका कॉन्ट्रैक्ट साल भर चलेगा, तो ये भी फाइनल हो गया था कि शान मसूद भी कप्तान नहीं बनेंगे। तो रिजवान ही एक चॉइस बच जाते थे। चैलेंज था उनको किससे, सलमान अली आगा से, और इस बात को एक्नॉलेज किया है पीसीबी ने भी, क्योंकि सलमान अली आगा को कप्तान बनाया गया है जिम्बाब्वे टूर के लिए। मतलब कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड सलमान अली आगा को फ्यूचर कैप्टन के रूप में देख रहा है। एक अच्छी बात है, अच्छी पहल है। कई लोग ये कह रहे थे कि सलमान अली आगा को मेन टीम का कैप्टन बना दिया जाएगा। पीसीबी कुछ भी कर सकता है, पहले भी ऐसे काम पीसीबी ने किए हैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये समझदारी भरा फैसला है कि अभी तुरंत सलमान अली आगा को आपने कप्तान नहीं बनाया। उनको थोड़ा और ग्रो होने दीजिए, उनको थोड़ा और सीखने दीजिए, लर्न करने दीजिए, दुनिया को समझने दीजिए, दुनिया की क्रिकेट को समझने दीजिए, और इन फ्यूचर आप उसको कप्तान बना सकते हैं। फिलहाल मोहम्मद रिजवान कप्तान बन गए हैं। Australia टीम के लिए वनडे टीम क्या है और टी ट्वेंटी टीम क्या है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो पहले ओडीआई टीम देख लेते हैं Australia tour के लिए जो चुनी गई है पाकिस्तान की। Mohammad Rizwan captain and wicket keeper, Salman Agha vice captain, good move, Aamir Jamal, Abdullah Shafique, Arafat Minhas, Babar Azam, Faisal Akram, Haris Rauf, Hasibullah Khan, Kamran Ghulam, Mohammad Hasnain, Irfan Khan, Naseem Shah, Saim Ayub और शाहीन शाह अफरीदी। तो मतलब जो तीन प्लेयर ड्रॉप हुए थे टेस्ट सीरीज से लास्ट टू मैच के लिए, लास्ट टू मैचेस के लिए, उन वो तीनों जो है वापस आ गए हैं। Babar Azam भी वापस आ गए हैं, नसीम शाह भी वापस आ गए हैं और शाहीन शाह अफरीदी भी वापस आ गए हैं। ये ओडीआई टीम है। टी ट्वेंटी टीम देखिए क्या है, मोहम्मद रिजवान यहाँ भी कैप्टन और विकेट कीपर है, सलमान आगा वाइस कैप्टन यहाँ भी है, अराफात मिन्हास उस टीम में भी थे, इस टीम में भी है, Babar Azam ओडीआई में भी थे, टी ट्वेंटी में भी है, हारिस रऊफ भी हैं, हसीबुल्लाह खान विकेट कीपर हैं, जहांदाद खान ये नया नाम है, उसके बाद अब्बास अफरीदी, इरफान खान, नसीम शाह, उमैर यूसुफ, साहिबजादा फरहान अच्छा खेलते हैं, शाहीन शाह अफरीदी, सुफियान मुकीम और उस्मान खान। ये टी ट्वेंटी टीम है। मुझे लगता है दोनों टीमें अभी पाकिस्तान में जो रिसोर्सेज मौजूद हैं, दोनों टीमें बेस्ट हैं, टी ट्वेंटी की भी और ओडीआई की भी।
आप वहीं से खिलाड़ी चुनोगे ना, उन्हीं खिलाड़ियों को चुनोगे ना जो आपके पास अवेलेबल होंगे, जो इस समय ठीक ठाक खेल भी रहे होंगे। ठीक है, शाहीन शाह अफरीदी, Babar Azam और नसीम शाह ड्रॉप हुए थे टेस्ट टीम में, लेकिन आपको क्या लगा था ये वापस नहीं आएंगे? वापस इनको आना ही था और अच्छा कदम। जिम्बाब्वे टूर पे ओडीआई में तो मोहम्मद रिजवान कप्तान है, लेकिन ओडीआई टीम में Babar Azam नहीं है। Babar Azam को यहाँ पर रेस्ट दिया गया है। It's a great move. Babar Azam को हर सीरीज खेलने की जरूरत नहीं है, Babar Azam को हर टीम के खिलाफ खेलने की जरूरत नहीं है। सलमान आगा यहाँ वाइस कैप्टन है, बाकी टीम आप यहाँ पे देख सकते हैं। टी ट्वेंटी मुकाबले जो होंगे जिम्बाब्वे में, यहाँ सलमान आगा को कप्तान बनाया गया है, ये अच्छा कदम है और बाकी टीम भी आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। तो Babar Azam को रेस्ट देना जिम्बाब्वे टूर से, I think it's a great call. आपने शाहीन शाह अफरीदी को भी रेस्ट दिया है, it's another great call, और नसीम शाह को भी रेस्ट दिया है। तो बड़े प्लेयर को बड़े मैचों के लिए तैयार करके रखो, बचा के रखो, प्रिपेयर रखो, फ्रेश रखो, ये एक अच्छा कदम है और पीसीबी को ये लेसन काफ़ी पहले सीख लेना चाहिए था। कुल मिलाकर के अच्छा कदम है पीसीबी का, ठीक टीम चुनी गई है। अब देखना है कि ये टीम परफॉर्म कैसा करती है। आपको क्या लगता है कैसा परफॉर्म करेगी पाकिस्तान की टीम ऑस्ट्रेलिया में? कमेंट में लिख करके जरूर बतलाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना भी मत भूलिएगा। बहुत जल्दी फिर मुलाकात होती है।